Welcome viewers, this is AK Chaudhary from the Global English Classes Biraul. As you know that essay is very important topic in any exam. किसी भी एग्जाम में एसे जो होता है वो बहुत ही एक इम्पोर्टेंट टॉपिक होता है। खास करके class 12 में आपका एट मार्क्स में पूछा जाता है आपका एसे। सो जो भी इम्पोर्टेंट एसे है उसको आप लोग आ, मैं दो चार पाँच वीडियो बनाऊंगा उसमें आपका क्लियर कर दूंगा जो भी एसे आपके एग्जाम में पूछने वाले हैं। तो देखते हैं the newspaper, newspaper पे आज देखेंगे कि ऐसे आप कैसे लिखेंगे न्यूज़पेपर के ऊपर, अखबार के ऊपर। It is the era of newspaper these days. ये जो युग है ना, एरा युग है, न्यूज़पेपर का युग है, these days इन दिनों। ये जो युग है, इन दिनों जो काल है, युग है, वो किस चीज़ का है? अखबार का है, न्यूज़पेपर का है। It has become very essential for our lives. एक चीज़ और याद रखेंगे, कुछ कैपिटल और स्मॉल में आप खुद से कर लेंगे, क्योंकि कंप्यूटर पे जब टाइपिंग होता है, जैसे यहाँ पे इंटर दबाया जाता है तो यहाँ पे कैपिटल से स्टार्ट हो जाती है ना, तो उस चीज़ को आप लोग थोड़ा सा देख लेंगे। यहाँ पे स्मॉल ही वो होगा, है ना। Our lives, it has become very essential, यह हो गया है, क्या हो गया? न्यूज़पेपर। न्यूज़पेपर हो गया है बहुत ही आवश्यक फॉर our lives, हमारे जीवन के लिए। हमारे जीवन में ना न्यूज़पेपर बहुत ही एसेंशियल हो गया है, आवश्यक हो गया है। It gives us up to date information about the world. यह देता है, न्यूज़पेपर देता है हम लोगों को अप टू डेट इंफॉर्मेशन, जो अप टू डेट इंफॉर्मेशन होती है, जानकारी होती है, वो चीज़ लेकर के देता है अबाउट द वर्ल्ड, मतलब दुनिया के। When we get up early in the morning we wait for the newspaper. When we get, जब हम लोग उठते हैं, up early in the morning, यहाँ पे फिर स्मॉल यू होगा, up early in the morning, सुबह में जब हम लोग सवेरे उठते हैं, we wait, हम लोग इंतजार करते हैं फॉर द न्यूज़पेपर, किस चीज़ के लिए? न्यूज़पेपर के लिए, अखबार के लिए हम लोग इंतजार करते हैं सुबह को। विदाउट रीडिंग इट, इसके पढ़े बिना, बिना, विदाउट का मतलब बिना, रीडिंग इट, इसे पढ़े बिना, we feel, we feel as we have missed something very useful, ऐसा महसूस होता है कि हम लोगों ने मिस कर दिया कुछ बहुत ही उपयोग चीज़ों को, उपयोगी चीज़ों को। मतलब यदि मैं, हम लोग अखबार नहीं पढ़ते हैं सुबह को तो ऐसा लगता है कि कोई बहुत ही यूजफुल चीज़ों को हमने क्या कर मिस कर दिया। दस इस प्रकार it is the most important in our lives, इस प्रकार यह हमारे ज़िंदगी में बहुत ही क्या है, इम्पोर्टेंट है, महत्वपूर्ण है। क्या चीज़? न्यूज़पेपर। देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। A newspaper is boon to modern age. Newspaper आशीर्वाद है, वरदान है मॉडर्न एज, ये जो आधुनिक वर्ष है उसके लिए। We live in in age of science, हम लोग रहते हैं, जीते हैं इन एज ऑफ साइंस, विज्ञान की दुनिया में, विज्ञान के एज में। Science has made the people of the world like the members of the same family. Science ने बना दिया है लोगों को, ऑफ द वर्ल्ड, दुनिया के लोगों को, like the members of same family, एक ही परिवार के सदस्य। मतलब हम लोग रहते हैं किस चीज़ में? साइंस की दुनिया में। और साइंस ने क्या करा है, हम लोगों को ऐसा कर दिया है कि लगता है कि एक ही परिवार के हम लोग क्या है, सदस्य हैं। इस तरह से साइंस ने हम लोगों को बना दिया है। We want to know, हम लोग जानना चाहते हैं एवरीथिंग, सब कुछ, which happens not only in our country, जो होता है केवल हमारे ही देशों में नहीं, but also in other countries of the world, बल्कि दुनिया के दूसरे देशों में भी जो कुछ होता है ना, जो कुछ हैपन्स होता है, उस चीज़ों को भी हम लोग जानना चाहते हैं। ऐसा साइंस ने हम लोगों को बना दिया है। It gives us all kinds of news and views of the world, या देता है, मतलब न्यूज़पेपर देता है हम लोगों को सारे प्रकार के जो भी न्यूज़ होते हैं और व्यूज़ होता है ऑफ the world, दुनिया का जो भी विचार होता है या फिर जो कुछ समाचार होता है, इन चीज़ों को न्यूज़पेपर हम लोगों के सामने रखता है, हम लोगों को देता है। नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं। A newspaper is the most important source of advertisement and propaganda. Newspaper एक सबसे महत्वपूर्ण, मोस्ट इंपोर्टेंट, सबसे महत्वपूर्ण सोर्स है, स्रोत है ऑफ एडवर्टीजमेंट। एडवर्टीजमेंट विज्ञापन का सबसे बड़ा महत्वपूर्ण, सबसे महत्वपूर्ण सोर्स है, स्रोत है क्या चीज़? न्यूज़पेपर। एंड प्रोपोगेंडा, और प्रोपोगेंडा का भी। प्रोपोगेंडा दो तरह से समझ सकते हैं। प्रोपोगेंडा किसी बात को कर देना, अगर आपको किसी ऐसे आइडिया को या आइडिया को कर रहे हैं प्रोपोगेंडा, विचार को, विमर्श को, जिससे उसे फ़ायदा हो रहा है, लेकिन बहुत सारे लोग क्या करते हैं, र्यूमर्स प्रोपोगेंडा कर देते हैं। तो प्रोपोगेंडा दो सेंस में हुआ, किसी के आइडिया को भी स्प्रेड कर देना, फैला देना, या किसी र्यूमर्स को भी क्या करना है, स्प्रेड करना, फैला देना। तो ये दोनों चीज़ों के लिए, एडवर्टीजमेंट के लिए और प्रोपोगेंडा के लिए न्यूज़पेपर बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण स्रोत है। Businessman advertise advertise through it, businessman advertise करते हैं, विज्ञापन करते हैं थ्रू it, इससे। Although advertisement is a big source to earn of the newspaper, although हालांकि एडवर्टीजमेंट है एक बहुत ही बड़ा source to earn of the newspaper, newspaper के अर्निंग का, अर्न करने का मतलब कमाने का एक बहुत ही बड़ा सोर्स है क्या चीज़? Advertisement. It is a link between the people and the government. Newspaper एक लिंक का काम करता है किसके बीच में? तो लोगों के और सरकार के बीच में, दोनों के बीच में एक लिंक का काम करता है। कौन सा चीज़? Newspaper. We can carry our voice to the government through it. हम लोग अपना आवाज़ पहुंचा सकते हैं कहां तक? सरकार तक। थ्रू it, इससे मतलब न्यूज़पेपर से हम लोग अपनी आवाज़ को सरकार तक पहुंचा सकते हैं। देखते हैं लास्ट स्लाइड को। दस इस प्रकार a newspaper is a means of knowledge and entertainment. इस प्रकार से समझ सकते हैं कि न्यूज़पेपर मीन्स है, साधन है नॉलेज का, ज्ञान का, एंड इंटरटेनमेंट और इंटरटेनमेंट का मतलब मनोरंजन का। It is very effective means of propaganda.
It is very effective means, इसका बहुत ही बड़ा प्रभावशाली मीन्स है और प्रोपोगेंडा, प्रोपोगेंडा के लिए। It gives us the latest news, या देता है हम लोगों को लेटेस्ट न्यूज़। लेटेस्ट न्यूज़ का मतलब क्या होगा, नवीनतम जो न्यूज़ होता है, जो नया जो समाचार होता है वो चीज़ को देता है। About our country and the foreign countries, किसके बारे में, हमारे देश के बारे में और विदेशी देशों के बारे में। नेक्स्ट डे मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक को लेकर के, किसी ना किसी इंपॉर्टेंट ऐसे को देखेंगे next day. So thank you very much for watching this video.